मध्य प्रदेश में खरगोन जिले के भिकन गाउं मार्ग पर एक बस पल्टी खा गई जिसमें करीब 25 से अधिक यात्री घायल हुए हैं बस में करीब 40 से अधिक यात्री सवार थे यह घटना सनावत भिकन गाउं मार्ग के ग्राम धकल गाउं में हुई यहां पिछले 10 महा से निर्माना धीन सडक का काम बंद होने के बाद मार्ग की हालत दहिनी हो गई थी वही बारी से इस मार्ग को और जरजर बना दिया जिसके कारण बस का एकसल तूटने से यह घटना घटित हुई नागरिकों ने बस में सवार सभी घायलो को सिविल अस्पताल भिजवाया जहां सभी का प्रात्मिक उप्चार किया जा रहा है ऐसा ही शरत पार्टेल ने बताया कि बस का एकसल तूटने से बस का स्टेरिंग फैल हो गया था जिसके बाद बस पलट गई ठाने के गोपाल निगवाल आरशक राजु गुर्जर सहीद नागरिकों ने मदद कर घायलो को अस्पताल भिजवाया खरगों से अजै तिवारी की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें